गुड मॉर्निंग फ्रेंड, नमस्कार। KUSUM'S KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी, gajar aloo ki sabzi. जैसे कि फ्रेंड आप देख रहे हो, वही सब्जी अपन बनाने वाले हैं। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनी है, तो बने रहिए इस वीडियो के साथ में, बताता हूँ आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे बनाना है। तो ये फ्रेंड्स गाजर है, अपने अच्छे से धो के इसको काट लिए। ये आलू है फ्रेंड्स, इसको भी काट लिया है। टमाटर है, लहसुन है, अदरक है, बारीक कटे हुए प्याज, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, नमक स्वाद के अनुसार लेना है, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा, सरसों ऑयल, धनिया पत्ता। तो ये फ्रेंड्स आवश्यक सामग्री है गाजर आलू की स्वादिष्ट सब्जी बनाने के लिए। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और लाइक और शेयर करना ना भूले फ्रेंड्स। कमेंट तो फ्रेंड्स जरूर जरूर करें ताकि मुझे पता चल सके मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही है नहीं आ रही। बेल आइकन को फ्रेंड्स जरूर दबाएँ ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चूल्हे के ऊपर बना रहे हैं फ्रेंड्स, तो सरसों ऑयल अपन कढ़ाई के अंदर डालेंगे। तो ऑयल इसी बीच फ्रेंड अपन जो अपने सूखे मसाले थे वो एक कटोरी के अंदर मिला लेते हैं, नमक, मिर्ची, हल्दी, धनिया, और इसको थोड़ा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से थोड़ी देर के लिए इसको भिगो के रख देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से अपने मसाले गल चुके हैं। तो इसी बीच में फ्रेंड्स अपन जो अपना लहसुन और अदरक था इसको भी बारी बारी कूट लेते हैं। लहसुन और अदरक से अपनी सब्जी है बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, तो ये ज़रूर डालना चाहिए अपने को और बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है। तो तेल अपना आ चुका है, इसके अंदर जीरा ऐड कर देंगे और जीरा हल्का ब्राउन होने के बाद में फ्रेंड्स अपन जो अपनी प्याज और हरी मिर्ची थी वो ऐड कर देंगे। इसको लगातार चलाते रहेंगे फ्रेंड्स। चूल्हे के ऊपर बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है, तो जब भी मौका मिले अपने चूल्हे के ऊपर इसको सब्जी को बनाएं। तो हल्के पक चुके हैं, उसके बाद में अपना अपना वो जो अदरक और लहसुन का जो पेस्ट था बारीक कुटा हुआ वो ऐड कर देंगे। और तब तक इसको पकाना है फ्रेंड्स, प्याज, मिर्ची और लहसुन को तब तक ये हल्के ब्राउन हो जाएं। तो ये जो अपने सूखे मसाले थे जितने भी वो अपने एक कटोरी के अंदर मैश कर लिए थे, तो वो अपन ऐड कर देंगे इस टाइम। प्याज और हरी मिर्ची अपने पक चुके हैं। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा अपना मसाला बना है। और इसको तब तक पकाना है फ्रेंड्स तब तक ये जो प्याज और मिर्ची ऑयल ना छोड़ दें। तो उसके बाद में फ्रेंड्स अपने को इसमें टमाटर ऐड कर देने हैं। तो कुछ टाइम के लिए अपने को टमाटर पकाने हैं।
तो टमाटर अच्छे से अपने गल जाएँ, उसके बाद में अपने को जो अपनी सब्जी है गाजर आलू की, तो गाजर सर्दी के टाइम में फ्रेंड्स आ चुकी है, बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है गाजर आलू की। इस तरीके से बना के देखिए, बहुत ही आपको लाजवाब सब्जी मिलेगी। तो ये अपन इसमें ऐड कर देते हैं और अच्छे से इसको मिला देते हैं फ्रेंड्स। थोड़ी देर के लिए अपन इसको मसाले में पकाएंगे ताकि मसाला अच्छे से इसमें रम जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा फ्लेवर आया है, बहुत ही स्वादिष्ट अपनी गाजर आलू की सब्ज़ी बनने वाली है। तो इसमें हल्का सा अब इसमें पानी ऐड कर देंगे, जितना अपने को इसमें पकने के लिए ज़रूरत हो उस हिसाब से अपन पानी ऐड करेंगे। इसमें ज़्यादा पानी ना रखें। बीच बीच में इसको हिलाते रहें फ्रेंड्स, ताकि अपनी जो अपन चूल्हे के ऊपर बना रहे हैं तो आंच का फ्लेम थोड़ा ज़्यादा रहता है, तो बीच बीच में इसको चलाते रहें, देखते रहें, चेक करते रहें। अगर आपको पानी ज़्यादा लग रहा है तो आप इसको ढकें नहीं। अगर पानी अपने पास कम है तो ऊपर से अपन ढक के भी इसको पका सकते हैं जल्दी। किसी बर्तन से इसको ढक सकते हैं ऊपर से। तो gajar aloo की फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल तरीका है बनाने का, बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। करीब करीब अपनी सब्जी पक चुकी है फ्रेंड्स। तो इस टाइम अपने जो अपना बारीक कटा हुआ धनिया है वो ऐड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा अपना gajar aloo ki sabzi का अच्छा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आया है। और इसी बीच अपन धनिया पत्ता डाल देते हैं। तो धनिया पत्ते से इसका सब्जी का जो फ्लेवर है वो दुगुना हो जाता है। तो बहुत ही अच्छा अपना gajar aloo ki sabzi बनी है। तो उम्मीद करता हूँ आपको रेसिपी पसंद आ रही होगी। कोई भी कमेंट हो, सुझाव हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। उम्मीद करता हूँ मेरी रेसिपी आपको पसंद आ रही होगी। तो अपनी सब्जी करीब करीब बन के तैयार है, गाजर आलू की मिक्स सब्जी। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और लाइक और शेयर करना भूले फ्रेंड्स। कमेंट तो फ्रेंड्स जरूर जरूर करें ताकि मुझे पता, पता चल सके मेरे वीडियो आपको पसंद आ रही है। बेल आइकन को फ्रेंड्स जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ये देखिए फ्रेंड्स, अपने एक प्याले के अंदर इसको निकाल ली है। बहुत ही शानदार लाजवाब gajar aloo की मिक्स सब्जी बनके तैयार है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनी है अपनी। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। तो कमेंट करें। थैंक यू दोस्तों, बाय।